Hello friends, Malta में जॉब के लिए अप्लाई कैसे करना है। अगर आप किसी भी कंट्री से हैं और माल्टा में जॉब करना चाहते हैं, work permit चाहते हैं, कैसे जो है आप खुद से ही अप्लाई कर सकते हैं और किस वेबसाइट से जो है आपको अप्लाई करना चाहिए। और अगर आप कहीं पे जॉब कर रहे हैं, लाइक जैसे गल्फ़ कंट्री में अगर आप जॉब कर रहे हैं और वहाँ से चाहते हैं आप जो है यूरोप कंट्री जाना और वहाँ पे सेटल होना, वहाँ पे जॉब करना चाहते हैं, सो आप वहाँ से भी जो है अप्लाई कर सकते हैं। कौन सी वेबसाइट से अप्लाई करना है ये आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वो भी बिना किसी एजेंट के माध्यम से आप डायरेक्ट ही कंपनी में अप्लाई कर सकते हैं। और कौन-कौन सी वैकेंसी है, कितना आपको सैलरी मिलने वाला है, कितना हावर्स आपका ड्यूटी होने वाला है, सो कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। सो चलिए इसके लिए कंप्यूटर स्क्रीन पे चलते हैं। एंड फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ साथ में बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सो फ्रेंड्स, जॉब को अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहले कंप्यूटर स्क्रीन पे आना है और आप जो भी ब्राउज़र यूज करते हैं उसको ओपन कर लेना है। अगर आप मोबाइल में यूज कर रहे हैं सो अपने ब्राउज़र को ओपन करेंगे। सो चलिए ब्राउज़र को ओपन कर लेते हैं। फ्रेंड्स, अब जैसे ही ब्राउज़र ओपन हो जाता है तो आपको सिंपली सर्च बार में टाइप करना है konnekt dot com and उसके बाद आपको सिंपली सर्च कर लेना है। अब फ्रेंड्स, जैसे ही आप सर्च करते हैं तो आप जो है इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे। अब आपको इस वेबसाइट का कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, जो कि सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं सर्च का ऑप्शन है। तो आप यहाँ पे जॉब का टाइटल जो है सर्च कर सकते हैं। जैसे अगर आप जो है प्लम्बर हैं, इलेक्ट्रीशियन है या फिर अकाउंटेंट हैं या फिर कोई अदर जॉब कैटेगरी है, सो आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे लास्ट में बताने वाला हूँ कि इस पोर्टल पे आपको लॉगिन कैसे होना है और अप्लाई कैसे करना है। सबसे पहले आपको यह बताता हूँ कि सर्च कैसे करना है। जैसे अगर आप एक अकाउंटेंट हैं तो आपको सिंपली सर्च बार में टाइप करना है अकाउंटेंट एंड उसके बाद आपको सर्च कर लेना है। सो जैसे ही आप सर्च करेंगे, जितनी भी जॉब जो है पोस्ट होगी रिसेंटली आपके सामने जो है आ जाएगा, ओपन हो जाएगा। सो आपको सिंपली स्क्रॉल करना है और यहाँ पे डिटेल जो है देख सकते हैं, जैसे कि सीनियर अकाउंटेंट का है एंड टैक्स अकाउंटेंट का है एंड जूनियर अकाउंटेंट का है। तो अकाउंटेंट लाइन से जितनी भी जॉब है आपके सामने ओपन हो जाएगी। एंड स्क्रॉल करेंगे, ऊपर आएंगे तो यहाँ पे एक jobs का भी ऑप्शन मिलता है, जिस पे अगर आप इस पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने रिसेंटली जितनी भी जॉब पोस्ट हुई होगी वह सब ओपन हो जाएगी, जिसमें कि आप जो है अलग-अलग कैटेगरी की जॉब देख सकते हैं। जो कि स्क्रॉल करेंगे आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा। सो अगर इस पर क्लिक करते हैं, जैसे अगर आपको इसमें अप्लाई करना है सो इस पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे जो है आप लोकेशन देख सकते हैं एंड जस्ट उसके नीचे ही अप्लाई नाउ का ऑप्शन मिलता है। आप यहाँ से जो है डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। उससे पहले अगर आप जॉब डिस्क्रिप्शन देखना चाहते हैं तो स्क्रॉल करके यह डिटेल पूरा देख सकते हैं। एंड नीचे भी एक आपको ऑप्शन मिल जाता है अप्लाई नाउ का, सो इस पर भी क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। सो अभी अप्लाई नहीं कर रहे हैं, कोई और जॉब भी देख ले रहे हैं। बैक आते हैं यहाँ से एंड यहाँ पे सबसे ऊपर में आपको सर्च का ऑप्शन मिलता है ताकि आप जिस भी कैटेगरी की जॉब चाहते हो सिंपली सर्च करें एंड आपके सामने रिजल्ट आएगा एंड उसके बाद आप अप्लाई करें। सो फ्रेंड, जॉब को अप्लाई करने के लिए किसी एक पे जो है क्लिक करते हैं, जैसे फाइनेंस असिस्टेंस, इस पे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद अप्लाई now पे क्लिक करेंगे। आपसे यहाँ पे ईमेल आईडी एंड पासवर्ड पूछा जाएगा, जो कि मैंने बताया कि इस पे जो है आपको एक अकाउंट क्रिएट करना होगा पहले। तो सिंपली अकाउंट क्रिएट करने के लिए यहाँ पे सो सबसे पहले जो है होम पेज पे आते हैं एंड उसके बाद अपलोड सीवी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। सो जैसे ही आप अपलोड योर सीवी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपके सामने जो है यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा जहाँ से आपको अपना सीवी जो है अपलोड करना होगा। तो सीवी अपलोड करने के लिए यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे जो है गैलरी वाला ऑप्शन ओपन हो जाएगा, इस पर क्लिक करना है एंड जहाँ पे भी आपका सीवी है उसको सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको क्लिक करना है एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सो जैसे इस पर क्लिक करेंगे आपका सीवी जो है अपलोड हो जाएगा एंड नेक्स्ट ऑप्शन में आपको जो है अपना first name and last name and email ID and mobile number and एक आपको पासवर्ड क्रिएट करना होगा, जो कि आप मनपसंद का पासवर्ड जो है क्रिएट कर सकते हैं। सो चलिए जो है यह भी डिटेल टाइप कर लेते हैं। ठीक है, यह डिटेल टाइप करने के बाद आपको नेक्स्ट करना है एंड उसके बाद यहाँ पे जॉब फोकस का ऑप्शन आता है, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जिस भी सेक्टर में आप जॉब करना चाहते हैं यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, जैसे अकाउंटिंग हो गया एंड अगर कोई अदर भी चूज करना चाहते हैं बैंकिंग का हो गया, बैंकिंग लाइन में हो गया या फिर कस्टमर सर्विस में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कई सारा ऑप्शन मिल जाता है। आप किस किस सेक्टर में जो है काम करना चाहते हैं यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं एंड उसके बाद रजिस्टर वाले पे क्लिक करेंगे। सो इस पे जो है आप जो है सक्सेसफुली रजिस्टर्ड हो जाएंगे। अब आपको करना क्या है, सिंपली जो है जॉब वाले ऑप्शन में आना है एंड जो भी आप अप्लाई करना चाहते हैं उस पर क्लिक करेंगे। नीचे अप्लाई का ऑप्शन मिलेगा, अप्लाई now पे क्लिक करना है एंड यहाँ सबमिट एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। सो आपका जो प्रोफाइल है वो डायरेक्ट जो है कंपनी वाले के यहाँ पहुँच जाएगा। अगर आपका डॉक्यूमेंट शॉर्टलिस्ट होता है तो कंपनी वाले आपसे ज़रूर संपर्क करेंगे। सो फ्रेंड्स, अगर आपका एक बार में नहीं होता है तो जितनी भी जॉब आती है सब में ट्राई करते रहिए, आपका एक ना एक दिन ज़रूर सिलेक्शन हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, इस साइट से जो है आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, I hope यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपके माइंड में कोई भी सवाल है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आप अपना सीवी बनाना चाहते हैं तो सीवी के लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है कि आप यूरोपियन स्टैंडर्ड में सीवी कैसे बनाएं, वह वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप पूरा वीडियो वॉच कर सकते हैं। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपके माइंड में कोई भी सवाल है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.